अलो फिंट्स वेलकम टूबर चैनल हम बात करने वाले हैं ओयल इंडिया के बारे में ओयल इंडिया कर हम देखें तो मैंने आपको टॉप से ब्रिकडाउन दिया हुआ है सेलिंग और जितनी बार भी इसमें बाइंग आया है अपने इस चैनल पर भी और सेकंड चैनल पर भी ये बायर्स को ट्रैप करने के लिए है क्योंकि अकर आप इसमें जब भी देखोगे बाइंग आया है तो जितना बाइंग आया है उससे ज्यादा सेलिंग आया है जितना भी बाइंग आया उससे ज्यादा आपको सेलिंग देखने क्लेम ला है यहां पर भी आप देखोगे सेम कंडिसन था अभी यहां पर वेकर आप देखो जो बाइंग आया है उससे यह सेलिंग बहुत जादा है तो यह चीज मैंने बार-बार रिपीट गया है कि सेलर्स का स्टेंथ बहुत जादा है जैसे यहां पर रहा कि एक कंडल के अंदर करीब 6-7 कंडल का मोमेंटम यह कवर कर गया तीन कंडल के अंदर करीब 2 या 3 वीक का मोमेंटम कवर कर गया तो यह चीज समझे कि इसका मोमेंटम बहुत श्ट्रॉंग है और आने बल टाइम में कंटिन्यू कर सकता है यह मैंने टॉप से दिया है आपको कि 550 का लेवल इंपोर्टेंट होगा यहां पर सपोर्ट करेगा तो 500 का लेवल इंपोर्टेंट होने वाला है और 440 का लेवल बहुत इंपोर्टेंट होने वाला है फिलाल यहां पर तो किसी को बिलीव हुआ नहीं था अभी जब सपोर्ट पर आ गया था तब भी बहुत सारे लोगों ने नेगटिव कमेंट्स किये कि नहीं 100 गया म हर चीज के पीछे कोई news नहीं होता है और market सिर्फ news based नहीं चलता है लेकिन अब जो लोग 4 महीने पहले 5 महीने पहले ही market में आए है उनके लिए news ही सब कोछ है उनको crash का मतलब ही नहीं पता उनको correction का मतलब नहीं पता है उनको normal market जैसे कैसे price को average करता है उनको उसका मतलब नहीं पता तो क्या चीज़ें आप explain करोगे उनको ये पता ही नहीं है कि stock जब correct करने पे आता है तो बिना किसी region बे 40-50% correct कर जाता है अगर उसने sharp momentum दिया है अभी के time में अगर आप देखोए तो जब top पर दिया था तब तो किसी को believe नहीं हुआ था लेकिन आज अगर आप देखोए तो 30-35% down है ठीक है मैंने जब दिया था वहां से अगर आप देख लोगे तो करीब 25% down है ठीक है तो ये चीज़ है फिलाल के अभी मैं सेम चीज़ फिर से repeat कर दे रहा हूँ buying के लिए मत प्लान करिएगा मैंने आपको buying पहले भी दिया है बस कुछ लोगों को सुनाई नहीं देता है वो चीज़ एक अलग है मैंने आपको हर वीडियो में जितनी वीडियो मैंने आपको अभी तक share की है चाहे इस channel पर हो चाहे second channel पर मैंने एक point हमेशा repeat किया हर वीडियो में कि अगर आपको buy करना है 610 के उपर buy करना अगर आपको buy करना है 610 के उपर ही buy करना अगर stock में खुद इतना strength भी नहीं है कि वो 560-570 के level से 5 या 7% का momentum दे कर इस level को break कर पाए तो फिर क्यों buying करना है ऐसे stock को simple सी चीज है अब जो जिनको ये बात नहीं समझ में आई वहाँ पर indirectly उनके लिए आप कुछ नहीं कर सकते हो simple सी चीज है तो फिलाल अभी भी same condition है अगर आपको buy करना है तो ये level सबसे best है अभी के लिए बाकी stock अभी breakdown अल्री कर चुका है हो सकता है यहाँ पर फिर 78% का इस type का reversal candle बना दे तब भी मैं आपको same चीज कहूँगा कि buy मत करना यहाँ पर ये एक trap move हो सकता है जैसा यहाँ पर हुआ था मैंने तब भी आपको वीडियो दिया था इस candle में भी बना कर कि अगर आप इस buying को देखकर ये सोच रहे हो कि buying आ गया है तो इस चीज को याद रखेगा कि पहला candle इसका क्या था तो कोई buying नहीं आया है जितना sell हुआ था उतना ही recover हुआ है तो इस चीज में ट्रैप मत होना ये सिर्फ ट्रैप करने के लिए है अभी भी सेम चीज हो सकता है यहाँ पर छे साथ परसेंट का रिटन कल केंडल बना दे लेकिन वो सरफ एक ट्रैप केंडल ही होगा बागे आने वाल टाइम में आपको यहाँ पर आप 500 से लेकर 480 का रेंज बहुत जल देखने के लिए मिलने वाला है जो कि इसका बहुत important support होगा यहाँ पर आने के बाद stock फिर same activity करेगा जो कि अभी आपको देखने के लिए मिल रहा है तो ट्रैप मत होना जब तक daily chart में proper reversal pattern ना बने तब तक के लिए कम से कम wait करें बाइंग के लिए long term बाइंग के लिए जो लेबल्स है वो 450 से लेकर 500 का लेबल best label होना ही वाला है और अगर इस लेबल के नीचे भी आपको मिलता है तो वहाँ पर हम quantities को add कर सकते है 450 के बाद और 500 के आसपास की जो range है यहाँ पर हम long term के लिए investing करना start कर सकते है और जो 350 से लेकर 450 का range है यह best range होगा जहाँ पर हमें अपना maximum quantities को add कर लेना चाहिए तो यह levels होने वाले हैं अगर आप long term plan करना चाहते हो तो 450 I think जो इसका level है वो best label है इसके 50 point उपर और 50 point नीचे दोनों side पर आप investing के लिए प्लान कर सकते हो बाकि ऐसे किसी भी stock पर आपको analysis चाहिए तो stock का नाम comment कर सकते हो support your strength levels के लिए आप हमें telegram चैनल पर message कर सकते है जिसका link description channel के about works में दिया हुआ है पसंद आता है वीडियो को like करना चैनल को subscribe करना मत भूलेगा thank you so much